Hi everyone, welcome back to your channel useful tips and tricks for home. और आज के इस वीडियो में हम देखेंगे बहुत ही बेहतरीन से टिप्स एंड हैक्स जो आपके काफ़ी सारी परेशानियों को दूर कर देंगे। तो चलिए बिना देर किए इस वीडियो को शुरू करते हैं। आपके चश्मे पर यानी कि ग्लासेस पर अगर कई सारे स्क्रैचेस आ गए हो, ये काफ़ी ख़राब हो गया हो, कई बार खाना वगैरह बनाते वक्त हम इसे पहनते हैं तो काफ़ी ये ऑयली चिपचिपा हो जाता है, तो इन ग्लासेस को क्लीन करने के लिए घर में ही मौजूद चीज़ों का इस्तेमाल करके आप इसे साफ़ कर सकते हो, और वो है toothpaste. जी हाँ, जो सफ़ेद toothpaste होती है उसी से हम इन ग्लासेस को क्लीन कर सकते हैं। तो सिंपली थोड़ा सा toothpaste आपको लेना है और इन ग्लासेस पर लगाना है और एकदम हल्के हाथ से, फिंगर से आपको इसे रब करते जाना है। toothpaste लगाने के बाद सिंपली जब हम इसे हाथ से रब करते हैं तो इसके ऊपर जो भी स्क्रैचेस वगैरह होते हैं ये रिमूव हो जाते हैं। चिपचिपा ऑयलीपन अगर इसके ऊपर आ जाता है तो वो भी साफ़ होने में मदद होती है। तो toothpaste लगाने के बाद आप चाहे तो इसे सिंपली पानी से रिंस करें या फिर कोई गीले कपड़े से सबसे पहले आप इसे क्लीन कर दें और सबसे लास्ट में जो ग्लासेस क्लीन करने का छोटा कपड़ा होता है इससे फाइनली आप इस ग्लासेस को अच्छी तरीके से क्लीन करके इस्तेमाल करें। तो आप देखेंगे इसके ऊपर जो भी स्क्रैचेस होंगे, अगर ऑयली चिपचिपापन इस ग्लासेस पे आ गया होगा या फिर फॉगी अगर ये ग्लास हो गई होगी तो वो भी बहुत ही आसानी से साफ़ हो जाएगी। किचन में जब भी हम खाना वगैरह बनाते हैं तो कई बार मसाले या फिर हल्दी के दाग लगने से हमारे नेल्स काफ़ी पीले पड़ जाते हैं, या फिर घर में अगर कोई क्लीनिंग का काम हम कर रहे हो तो तभी हमारे नेल्स काफ़ी काले पड़ जाते हैं, इसकी शाइन पूरी तरीके से निकल जाती है। तो हमारे नेल्स अच्छी तरीके से क्लीन करने के लिए और इसके ऊपर की जो भी शाइन है इसे फिर से लाने के लिए थोड़ा सा toothpaste आप ले लें और आपके नेल्स पर कुछ इस तरीके से इसे फैला लें। कुछ मिनट के लिए आप इन toothpaste को ऐसे ही नेल्स पर रहने दें और दो से तीन मिनट के बाद किसी टूथब्रश को हल्का पानी में गीला करें और अब इसी टूथब्रश की हेल्प से आप इन नेल्स को अंदर और बाहर से अच्छी तरीके से साफ़ करें। तो आप देखेंगे जस्ट कुछ ही मिनटों में जो नेल्स हमारे पीले पड़ गए थे, इसका जो शाइन थी वो निकल गई थी, तो वो भी फिर से चमकने लगेंगे, पीलापन इन नेल्स के ऊपर से हट जाएगा। हमारे घर में कई सारे वाटर बॉटल या फिर इस तरीके से वाटर फ्लास्क होते हैं जो रेगुलरली क्लीन ना करने से इसमें बहुत ही बैड स्मेल आने लगती है। तो वाटर फ्लास्क से इस बैड स्मेल को निकालने के लिए इसमें आप थोड़ा सा वाइट toothpaste डालें और फिर इसके ऊपर डालें थोड़ा सा पानी। इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर ले। पाँच से दस मिनट के लिए आप इसे ऐसे ही रख दें और फिर नॉर्मल पानी से आप इसे साफ़ करें। तो आप देखेंगे toothpaste की हेल्प से इसमें जो भी बैड स्मेल होगी वो दूर हो जाएगी।
आपके घर के बाथरूम सिंक हो या फिर किचन का सिंक या फिर किसी भी बाथरूम के कोई भी टैप्स जो हमेशा पानी के कांटेक्ट में आने से बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाते हैं, पानी के स्टेन इसके ऊपर दिखाई देते हैं और इसी के कारण इसकी जो भी शाइन होती है ये निकल जाती है और ये टैप्स काफ़ी पुराने दिखने लगते हैं। तो इन टैप्स को फिर से नया जैसे चमकाने के लिए इसके ऊपर आप एक से दो ड्रॉप वाइट Toothpaste के डालें और फिर किसी टूथब्रश की हेल्प से आप इन टैप्स को क्लीन करें। कुछ मिनटों के लिए आप इसे ऐसे ही रख दें और फिर साफ़ पानी से आप इसे धो लें। तो आप देखेंगे इसके ऊपर जो भी दाग थे वो रिमूव हो जाएंगे और ये जो भी टैब है ये फिर से नया जैसा चमकने लगेगा। बहुत ही इफ़ेक्टिव ये ट्रिक है, एक बार आप इसे ज़रूर ट्राई करके देखें और इसका रिज़ल्ट हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। अगर आपके घर में भी छोटे बच्चे हैं जो हमेशा वॉल पर क्रेयॉन से कुछ लिख देते हैं जिससे वॉल बहुत ही ख़राब हो जाती है, तो क्रेयॉन से लिखे हुए इस दाग को साफ़ करने के लिए इसके ऊपर आप थोड़ा सा सफ़ेद Toothpaste लगाएं और फिर किसी पेपर नैपकिन की हेल्प से आप इसे साफ़ करें। तो आप देखेंगे बिना मेहनत जस्ट कुछ ही सेकेंड्स में ये Toothpaste क्रेयॉन्स की कितने भी दाग हो गए वो साफ़ करता जाएगा और सबसे लास्ट में हल्के गीले कपड़े से आप इस वॉल को साफ़ करें। तो आप देखेंगे बहुत ही बढ़िया ये क्रेयॉन के मार्क्स इस एक आसान मेथड से साफ़ होते जाएंगे। किचन में खाना बनाते वक्त कई बार हमें लहसुन छीलना होता है, प्याज वगैरह कट करना होता है या फिर फ़िश को हम जब भी मैरिनेट करते हैं तो फ़िश की एक स्ट्रॉन्ग स्मेल हमारे हाथों पर आ जाती है। कितना भी साफ़ करो ये स्मेल काफ़ी देर तक हमारे हाथों पर ऐसे ही रहती है। तो किसी भी प्रकार के स्ट्रॉन्ग स्मेल को हाथों से रिमूव करने के लिए आप थोड़ा सा सफ़ेद Toothpaste हाथों पर लगाएं, इसे हल्का सा रब करें और फिर साफ़ पानी से आप इसे धो लें। तो आप देखेंगे इस एक Toothpaste की हेल्प से कितनी भी स्ट्रॉन्ग स्मेल अगर आपके हाथों पर लग गई हो तो वो बहुत ही ईजीली रिमूव हो जाएगी। सो फ्रेंड्स, आई होप कि ये आज के सारे बेहतरीन से टिप्स आपके लिए भी ज़रूर यूज़फुल रहे होंगे। तो इसमें से कौन सी टिप आपके लिए यूज़फुल रही हमें कमेंट कर कर ज़रूर बताएं। और अगर आज का ये वीडियो और मेरी ये मेहनत आप तक पहुंची हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिए। और अगर आपने अब तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब बटन के आगे नोटिफिकेशन बेल है, उसे भी प्रेस करना ना भूलिए।